Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे छोटे कान्हा जी के लिए ड्रेस। एक नंबर कान्हा जी के लिए काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट आ रही थी, तो आज हम ड्रेस बनाएँगे एक नंबर कान्हा जी के लिए। ये एक नंबर के मेरे कान्हा जी हैं और इन्हीं के लिए मैं यहाँ पे आज ड्रेस बनाने वाली हूँ। और आज की ड्रेस में हमने ना कोई बुकरम यूज़ किया है, ना हमने कोई अस्तर यूज़ किया है, सिर्फ हम एक साटन का फैब्रिक ले रहे हैं। ये फैब्रिक बहुत ही शाइनिंग वाला होता है, तो इसमें अगर आप सिंपल भी ड्रेस बनाते हैं तो उसका लुक बहुत ही सुंदर आता है। बस सिंपली हमें देखिए कान्हा जी को इस तरीके से पहले गले में चोली डालनी है और बैक साइड में ले जाके जो हमारी डोरी होती है उसको कान्हा जी को डोरी से बांधते हुए ये ड्रेस की फिटिंग बहुत अच्छी आ जाती है। तो ये हमारे कान्हा जी की ड्रेस का फाइनल लुक है। देखिए ये सेम ड्रेस आप अगर छोटे घेरे की ड्रेस अगर पहनाते हैं तो दो नंबर कान्हा जी को भी आप आराम से पहना पाएंगे और ज़ीरो नंबर कान्हा जी को भी ये ड्रेस आ जाएगी। तो ये ड्रेस जो है हमारी ज़ीरो एक दो नंबर कान्हा जी को आराम से आ जाएगी। और देखिए कान्हा जी एक नंबर के हैं तो सेम ड्रेस दो नंबर को भी आएगी, हल्का सा घेरा कम रहेगा और ज़ीरो नंबर भी आराम से पहन लेंगे। तो आज की ड्रेस बनाने के लिए मैंने देखिए यहाँ पे साटन का फैब्रिक लिया है। इसका मैं आपको मेजरमेंट बता दूं तो मैंने इसकी चौड़ाई पाँच इंच ली है। इसमें हम अस्तर वगैरह कोई भी यूज़ नहीं करेंगे, सिर्फ फैब्रिक का यूज़ कर रहे हैं। और जो इसकी पट्टी की हमने लेंथ ली है वो बाईस इंच लगभग ले ली है। अब हमें देखिए सीधी साइड पहले कपड़े के अंदर रखनी है और उल्टी साइड से हमें इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करते हुए दोनों साइड की किनारियों को लॉक करना है। इससे क्या होगा, हमें किनारी लॉक नहीं करनी पड़ेगी और ना कोई हमें लेस वगैरह इसमें लगानी है। तो बस हमें किनारी लॉक करके इस तरीके से दोनों कोने जो हमारी पट्टी के हैं उन्हें हमें सीधा कर लेना है। तो इसमें देखिए हमारी कहीं भी सिलाई नजर नहीं आएगी और बहुत ही सुंदर सी हमारी ड्रेस बन के आएगी कान्हा जी की। अब हमें यहाँ पे सिंपल पट्टी को इस तरीके से सीधा सीधा सिल देना है। अभी देखिए हमने यहाँ पे पट्टी इस तरीके से बस किनारी किनारी पे स्टिच कर लिया है और एक्स्ट्रा धागे हमें साथ के साथ यहाँ से कट करने हैं। अब हम देखिए यहाँ पे थोड़ी चौड़ी चौड़ी सी प्लीट्स लगाएंगे, आधे इंच से ज़्यादा लगाएंगे और पौने इंच तक के बीच की हम यहाँ पे प्लीट्स लगाएंगे। इस तरीके से हल्का हल्का एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए लेंगे। तो पूरे फैब्रिक पे हमें इसी तरीके से प्लीट्स लगानी है। देखिए दोनों हाथ से चलिए हम जल्दी जल्दी से बराबर बराबर स्टिच लगानी है। मैंने वीडियो थोड़ी सी फास्ट की, लेकिन अगर आप बिगनर्स हैं तो आप आराम से धीरे धीरे से प्लीट्स लगाइए, कोई जल्दबाजी नहीं है और बहुत अच्छे से कान्हा जी की ड्रेस आपको बनानी भी आ जाएगी। अभी देखिए हमने यहाँ पे प्लीट्स लगा ली और प्लीट्स लगाने के बाद मैं आपको कमर का हिस्सा नाप के यहाँ पे दिखा देती हूँ। ये देखिए हमारी कमर का हिस्सा यहाँ पे चार इंच का आ गया है। जीरो नंबर कान्हा जी को तीन इंच की कमर काफ़ी होती है, एक नंबर कान्हा जी को साढ़े तीन इंच और दो इंच नंबर कान्हा जी को चार इंच की कमर आ जाती है। तो सेम ड्रेस आप आराम से तीनों साइज के कान्हा जी को पहना पाएंगे। अब डेढ़ इंच का मैंने यहाँ पे चौड़ा फैब्रिक कट कर लिया, सिंपल वही साटन का लिया है।
और इतना करने के बाद हमें पट्टी पे इस तरीके से रखना है और जहाँ से हमारी प्लीट्स की सिलाई लगी हुई है हमारे पूरे फैब्रिक पे, वहीं से हमें यहाँ पे दोनों कपड़ों को बराबर रखते हुए सिल देना है। उसके बाद हमें ये आधा आधा इंच मार्जिन रख के एक्स्ट्रा धागे फैब्रिक को हमें कट कर देना है। अब पट्टी इस तरीके से हल्का सा हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और बीच में इस तरीके से डोरी लगानी है। डोरी लगा के बिल्कुल जो हमारी पट्टी की किनारी है उस पर हमें स्टिच कर देना है। ऐसे नेफा बनाना मैंने कई बार आपको वीडियो में हर बार ही बताती हूँ लगभग, तो नेफा बनाना तो आपको अब तक आ ही गया होगा। अगर आप बिगनर्स हैं तो आप ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से ड्रेस बनाना कान्हा जी की। तो ये हमारा देखिए कितना सुंदर सा कान्हा जी की ड्रेस का बेस बन गया है। अब हम देखिए चोली बनाएंगे। चोली बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सात इंच लंबा कपड़ा लिया है और इसकी मैंने यहाँ पे चौड़ाई दो इंच ली है। बस हमें कपड़ा जो है सीधी अंदर साइड रखनी है और बाहर से इस तरीके से एक पैर का मार्जिन देते हुए सीधी सीधी पट्टी को स्टिच करना है। ऐसे पट्टी स्टिच करेंगे तो हमारी जो सीधी साइड होगी, फ्रंट साइड होगी, उस पर हमारी कोई भी सिलाई वगैरह नजर नहीं आएगी। आप ध्यान से देखेंगे तो हमारी ड्रेस पे भी सिर्फ नेफे की सिलाई है और कोई सिलाई नहीं आई है। सेम इसी तरीके से हमने यहाँ पे चोली बना ली है। आप चाहे तो इस पर एक बार चोली पे प्रेस कर सकते हैं या फिर आप इस पट्टी को बैठाने के लिए एक बार किनारी किनारी पे बिल्कुल सिलाई लगा दें और मैचिंग का धागा यूज करें तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। साटन का जो हमारा फैब्रिक होता है उस पर इसी तरीके से लगाना चाहिए जिससे कि सुंदर लुक आए हमारी ड्रेस का। अब पट्टी को हमें ऐसे फोल्ड करना, हल्का सा एक दूसरे के ऊपर चढ़ाते हुए आधे पौने इंच तक हमें दूरी तक स्टिच कर देना है। स्टिच करने के बाद बस सेंटर पॉइंट हम ड्रेस का निकाल लेंगे और अपनी डोरी जो हमारी जो चोली है कान्हा जी की, इसी में हमें अटैच कर देनी है। क्योंकि जैसे छोटे कान्हा जी होते हैं तो उनकी चोली अगर हम बड़ी बना लेते हैं, मतलब अलग से बना लेते हैं, तो कान्हा जी के कपड़े सारे मिक्सअप हो जाते हैं। बड़े कान्हा जी के लिए अक्सर हम चोलियां अलग से बनाते हैं ड्रेस से, लेकिन छोटे कान्हा जी की हम मोस्टली ऐसे ही बनाते हैं। तो ये हमारी देखिए ड्रेस बन के रेडी हो गई है। अब मैंने देखिए यहाँ पगड़ी बनाने के लिए तीन इंच की चौड़ाई ली है कपड़े की और लंबाई मैंने यहाँ पे छह इंच की ली है। बस अब हमें थोड़ी मैंने पट्टी चौड़ी ही ली है देखिए। तो इस तरीके से आप दो नंबर के काना तक की भी छह इंच की पट्टी से पगड़ी बना लेंगे। दोनों साइड से फोल्ड किया और एक के ऊपर एक ऐसे चढ़ाते हुए थोड़ा सा पट्टी को किनारे किनारे पे बिल्कुल स्टिच कर देना है। तो हमारी ये देखिए इस तरीके से एक पट्टी सी बन के आ जाएगी और इसी तरीके से हमारी सभी साइज के कान्हा जी की पगड़ी बन जाती है। अब हम देखिए यहाँ पे जो हमारा बिल्कुल पतला वाला टिश्यू रिबन आता है उस पर मैं एक दो लेयर यहाँ पे पगड़ी पे लगाऊंगी, क्योंकि ड्रेस हमने बिल्कुल प्लेन बनाई हुई है। पगड़ी का लुक थोड़ा सा हमें अलग सा देना है जिससे कि हमारी ड्रेस का लुक बिल्कुल अच्छा सा है। और मतलब अगर आप ड्रेस हैवी रखते हैं तो पगड़ी सिंपल रखिए, अगर पगड़ी सिंपल रखते हैं तो ड्रेस को थोड़ा हैवी रखिए। तो थोड़ा सा अच्छा लगता है इस तरीके से। बस हमें अब इस तरीके से देखिए पट्टी को क्रॉस करना है। आप चाहे तो कान्हा जी के सर पे पहनाने के बाद भी इसे सुई धागे से ऐसे स्टिच कर सकते हैं। चलिए हम जल्दी जल्दी से यहाँ से स्टिच कर लेते हैं। स्टिच करने के बाद जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है, उसे हम यहाँ से लॉक कर देंगे। लॉक करेंगे और आप इसको थोड़ा सा हैवी बनाने के लिए कोई भी कलगी वगैरह भी बना सकते हैं। कलगी बनाने के लिए देखिए मैंने यहाँ पे छोटी सी कलगी बनाई है। इसके लिए मैंने छः इंच की लंबाई का कपड़ा लिया था और दो इंच की मैंने इसमें चौड़ाई ली थी और छः इंच इसकी लंबाई ली थी। बस इसकी तीनों साइड को लॉक करके टिश्यू रिबन लगा के प्लीट्स बना के हमने यहाँ पे कलगी बना ली है। कलगी बनाना भी मैं काफ़ी बार बता चुकी हूँ। हर बार बताते तो हमारी वीडियो काफ़ी लंबी सी हो जाती है। तो इस तरीके से देखिए हमारी पगड़ी का लुक थोड़ा सा अलग सा आ जाएगा। ड्रेस बिल्कुल हमारी सिंपल है, लेकिन साटन का फैब्रिक ना अलग ही उसमें शाइनिंग होती है तो आप उससे ड्रेस तैयार करें, कान्हा जी को पहनाएँ और क्या आप आराम से इसे घर में धो भी सकते हैं। इसकी शाइनिंग बरकरार रहती है। अब सालों साल ये ड्रेस बना के कान्हा जी को पहना सकते हैं, खराब भी नहीं होती है। मार्केट की जो ड्रेसेस आती हैं जल्दी ही खराब हो जाती हैं। तो ये हमारी आज की कान्हा जी की, छोटे कान्हा जी की जो रिक्वेस्ट आ रही थी ड्रेस बनाने की, आज की ये ड्रेस आप बनाएँ अगर आपके पास भी छोटे कान्हा जी हैं। और अगर आपको बिल्कुल भी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई हो इस वीडियो से अपने कान्हा जी की ड्रेस बनाने के लिए तो वीडियो को लाइक करके अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें, जिससे कि वो भी अपने कान्हा जी के लिए इस तरीके की ड्रेस बना पाएँ। राधे राधे।